दोस्तों जो काम साठ या सत्तर रुपए में हो सकता है उसके लिए क्या छह सौ रुपये खर्च करना सही है? जो काम तीन सौ रुपये में हो सकता है उस काम के लिए क्या हमें तीन हजार रुपये खर्च करना चाहिए? क्या ऐसा करना सही होगा? Hey guys, welcome back to my channel, my name is Sarfraz और आप देख रहे हैं all the thing tech. दोस्तों आज की मेरी वीडियो इसी टॉपिक के ऊपर, आपको पूरे यूट्यूब पर ये वीडियो कहीं भी देखने को नहीं मिलेगी। अगर आपने वीडियो स्टार्ट कर ली है तो प्लीज वीडियो को पूरा देखें, बीच में स्किप ना करें। मैंने अपनी पिछली वीडियो में आपसे कहा था कि मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो अपनी बाइक pulsar 150 का जो हैंडल बार है उसमें R one five version three का हेडफोन हैंडल बार इंस्टॉल करके दिखाऊंगा, तो उसका काम प्रोसेसिंग में है दोस्तों, तो आप देख सकते हैं।
दोस्तों अभी मैंने सिर्फ ऐसे ही सेट करके देखा हुआ है। ओके, नीचे से अपना ये स्पेसर लगा दिया मैंने थोड़ा सा, और स्पेसर लगाने के बाद में ये ग्रिप देख सकते हो, कुछ इस तरीके से अपना ये लुक बन रहा है। अभी सिर्फ एक हैंडल मैंने इंस्टॉल किया हुआ है और इंस्टॉल भी नहीं किया, अभी सिर्फ लगा के रखा है। अभी अपने को एक हॉल यहाँ करना पड़ेगा और इस हॉल में अपने को एक थ्रेड बनवानी पड़ेगी, जिसे चूड़ी बोलते हैं, चूड़ी भी बनवानी पड़ेगी। देखना यह है कि अपनी ये वाली चूड़ी खराब ना हो, उसी हिसाब से अपने को इसमें चूड़ी बनवानी है। ओके, ताकि अपना ये भी सेफ रहे, ये ख़राब ना हो। अगर ये ख़राब हो गया तो फिर दिक्कत हो जाएगी, कल को अगर हमें वापसी अपना ये हैंडल इंस्टॉल करना हुआ तब हमें प्रॉब्लम आ जाएगी। ओके, तो उसी हिसाब से ही अपनी इस थ्रेड को बनवाना है। अभी मैं आपको हैंडल टर्न करके दिखाता हूँ, ये देखो इतना गैप आता है। ओके
दोस्तों मैं अच्छे से जानता हूँ मेरा ये चैनल अनबॉक्सिंग का नहीं है, लेकिन फिर भी आज मैं जो आप लोगों को ये पार्ट दिखाने वाला हूँ ये पूरे यूट्यूब पे आपको कोई भी नहीं दिखाएगा। और ये पार्ट सिर्फ इसकी वजह से ही आपको मैकेनिक और सर्विस सेंटर वाले आपसे ये कह देते हैं कि आपके लमसम तीन से चार हजार रुपये का खर्चा आएगा। हो सकता है इसमें प्राइस भी इंक्रीज हो गया हो तो चार से पाँच हजार रुपये का खर्च आपका इसमें आ भी सकता है। ओके, और यही नहीं दोस्तों, सिर्फ इसके लिए ही हम जब जब हमारे पास नॉलेज नहीं होती है तो हम क्या करते हैं, हम सोचते हैं कि हमारा ये पार्ट ही खराब हो गया है तो हमें ये पूरा का पूरा पार्ट ही चेंज करना पड़ेगा, और जिसमें आपके बहुत ज़्यादा पैसे खर्च हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा पैसा बेकार हो जाता है। हालांकि अपना वो पार्ट पूरी तरीके से ख़राब नहीं होता दोस्तों, उसमें कुछ चीज़ें होती हैं, उसके अंदर भी कुछ रिपेयर किट होती हैं जिनको हम रिपेयर करें तो वो वापसी से वही वर्क कर सकते हैं। ज़्यादा बातें ना करते हुए चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप लोगों को मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक जरूर कर दें, साथ ही अपने दोस्तों को भी शेयर करें। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन पर भी क्लिक करते हैं, जिससे मेरी हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और सबसे पहले आप मेरे वीडियो को देख पाएँ। दोस्तों इसी तरह की सबसे अलग, बिल्कुल यूनिक, सबसे हट के मैं वीडियोस अपने इस चैनल पर लेकर आता रहता हूँ। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
तो चलिए दोस्तों मैं आपको इसकी अनबॉक्सिंग दिखा देता हूँ। ओके, तो सबसे पहले तो मैं आप लोगों को ये बता दूँ, ये मैंने ninety nine R P M dot com से ऑर्डर किया हुआ है। ओके, और ये मैंने किया था सोलह तारीख को। मैं आपको अपनी स्क्रीन पर स्क्रीनशॉट भी दे दूंगा अपने ऑर्डर का। ओके, और ये मुझे रिसीव्ड हुआ है सत्ताईस तारीख को, यानी पूरे ग्यारह दिन। और एक चीज़ और, ये
वेबसाइट अच्छी है, लेकिन इसमें कैश ऑन डिलीवरी का सिस्टम नहीं है। पहले ही आपको पेमेंट पे करना पड़ता है और पर ऑर्डर का मतलब पर पीस का किसी भी आपका कोई भी आप ऑर्डर करते हैं तो पर पीस टेन रुपीज़ लगता है और शिपिंग चार्ज सौ रुपये इसका लगता है। दोस्तों मैं दिखा दूँ आपको, एक्चुअली मैंने ये थोड़ा सा रिस्क लिया है। आ, ये मेरी जो बाइक है वो Pulsar one fifty है और उसमें मैंने rear disc brake install किया हुआ है Pulsar टू ट्वेंटी का, और वो थोड़ा सा भी जाम हो रहा है। इसलिए मैंने ये सोचा कि अगर मैं पूरा कैलिपर चेंज करता हूँ तो पूरा कैलिपर लगभग उसमें बाईस सौ या चौबीस सौ रुपये का खर्च था। मैंने ये थोड़ा सा रिस्क भी लिया है। ये मैंने Pulsar R S two hundred की रियर डिस्क का कैलिपर के अंदर का पिस्टन सेट और रिंग सेट ऑर्डर किया है। फिलहाल तो मैं अभी ये देखना चाहूँगा कि इस पैकेट में जो हमें मटेरियल मिला है वो ओरिजिनल है या लोकल है। चलिए करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। लिए अभी मैं इसको ऊपर से कट कर लेता हूँ। पहली बारी दोस्तों मैंने ये ऑर्डर किया है और देखते हैं हमें क्या क्या मिलता है, क्या क्या नहीं मिलता है। ये देखिए दोस्तों, मैंने दो चीज़ें, आप इसका ये देखिए, सबसे बेस्ट चीज़ की मतलब ओरिजिनल पार्ट है, जेन्युइन पार्ट है, उसकी श्योरिटी हम इस चीज़ से लगाते हैं। ये देखिए इसमें शाइनिंग भी है और अंदर आप अगर गौर करें तो इसमें आपको बजाज का लोगो, बजाज जेन्युइन पार्ट लिखा हुआ दिखाई देगा। और वहीं जो ये ओरिजिनल होता है, मतलब जैसे हम अपनी करेंसी, अपने नोट की पहचान करते हैं, ठीक उसी टाइप से इसमें भी है दोस्तों। ये आपको लोकल पार्ट में ये चीज़ नहीं देखने को मिलेगी। ये देख सकते हैं आप, डी के पंद्रह दस अट्ठासी पिस्टन किट है ना, ये देखिए ये आगे दोस्तों, इस पिस्टन किट में ही मुझे ये देखिए ये रिंग भी मिल गई थी, लेकिन मुझे पता नहीं था, इसलिए मेरे को मैंने एक रिंग किट एक और ले ली। तो एक्चुअली मैं ये सोच रहा था कि मुझे ये पिस्टन अलग मिलेगा और ये रिंग किट अलग मिलेगी, तो इसलिए ही मैंने पिस्टन किट का भी वो कर दिया और रिंग किट का भी कर दिया। हालांकि इसका प्राइस शायद एटी फोर रुपीज़ है, ये देखिए है ना, M R P eighty four rupees है और इस पूरे का दो सौ छः रुपये है, ये देख सकते हैं आप लोग। तो टोटल मिला के ये मेरा हो गया था दो सौ नब्बे रुपये का, और शिपिंग चार्ज और हैंडलिंग चार्ज मिला करके ये मेरे को पड़ा चार सौ रुपये का। तो एक तरह से देखा जाए दोस्तों, मतलब अगर आप पूरा कैलिपर यूज चेंज करते हैं तो बहुत महंगा पड़ जाता है। अगर आपको मार्केट में ओरिजिनल ना मिले तो बहुत ज़्यादा महंगा पड़ जाएगा। तो अगर आपको भी कभी ऑर्डर आपको करना हो तो आप इसका ऑर्डर ना करके आप इसका ही ऑर्डर करें, ठीक है। अब ये मैंने थोड़ा सा रिस्क लिया है। अब ये पिस्टन जो है हमें ये देखना है, ये दोनों रिंग और ये पिस्टन वाकई हमारे rear caliper Pulsar two twenty या Pulsar one fifty, Pulsar one eighty, okay, मैं इतना श्योर हूँ कि इन तीनों का सेम होता है, लेकिन आर एस टू हंड्रेड और एन एस टू हंड्रेड का होता है सेम या नहीं होता ये मुझे नहीं पता। अब क्योंकि ninety nine R P M dot com पर Pulsar टू ट्वेंटी का मेरे को प्रोडक्ट नहीं दिखाई दिया, रियर डिस्क ब्रेक का कैलिपर का ये प्रोडक्ट नहीं दिखाई दिया, तो बहुत सोचने के बाद और बहुत सर्च करने के बाद में मैंने सोचा कि मैं एक बार रिस्क लेके देख लेता हूँ।
अगर ये लग गया तो कामयाब हो जाएंगे और ये मेरे बहुत से दोस्तों के काम आ जाएगा। दोस्तों मार्केट में इसकी कॉपीज़ अवेलेबल हैं ट्रिपल ए करके, लेकिन वो लगती नहीं है और ना ही वो आपके किसी काम की है। तो इससे अच्छा है ना कि आप ओरिजिनल मंगा लो, सौ रुपये महंगा पड़ेगा और ये चीज़ जल्दी आपको मार्केट में नहीं मिलेगी। अपना जो रेयर डिस्क का कैलिपर होता है वो कैलिपर ख़राब नहीं होता है, वो असल में ये पिस्टन ख़राब होती है और ये रिंग किट अपनी ख़राब होती है। ओके, जिसकी वजह से हमें पूरा कैलिपर चेंज करना पड़ता है, जबकि कैलिपर में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती है। तो अब देखते हैं ये हमारा उसमें आता है, इसका डायमेंशन हम जब अपनी रेयर डिस्क ब्रेक को ओपन करेंगे तो इसका डायमेंशन उसमें सेट होता है या नहीं होता है। यूट्यूब पर पहली वीडियो ऐसी होगी। दोस्तों ninety nine R P M dot com एक ट्रस्टेड वेबसाइट है, लेकिन जब भी आप कोई अपना ऑर्डर प्लेस करते हैं तो आपको थोड़ा सा कूल रहना पड़ेगा। डिलीवरी लेट हो सकती है, लेकिन श्योरिटी है कि डिलीवरी आपको आपका ऑर्डर डिलीवर्ड हो जाएगा। और थोड़ी सी कमियां हैं इसकी, जो जैसे रिटर्न पॉलिसी वगैरह, तो इसके बारे में मुझे ज़्यादा नॉलेज नहीं है। थोड़ा सा महंगा ज़रूर है, लेकिन जहाँ एक चीज़ है कि जो चीज़ आपको कहीं नहीं मिल सकती वो एटलीस्ट आपको ninety nine R P M dot com पर मिल जाएगी। पहला नंबर तो मेरा ये रिस्क है कि मैंने आर एस का मंगवाया है, एक्चुअली पल्सर टू ट्वेंटी का, pulsar one fifty का मिल ही नहीं रहा था। तो मैंने थोड़ा सा डायमेंशन अपना देखा, रिसर्च किया और मुझे लगा कि Pulsar R S two hundred का भी बिल्कुल पल्सर टू ट्वेंटी के जैसा सेम है। तो इस रिस्क पर मैं इसको उठा करके मैंने इसको ऑर्डर प्लेस कर दिया।
फाइनली दोस्तों आप लोगों को मेरा ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं, और अगर आप लोगों को मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक जरूर कर दें, साथ ही अपने दोस्तों को भी शेयर करें। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन पर भी क्लिक कर दें, जिससे मेरी हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और सबसे पहले आप मेरी वीडियो को देख पाएँ। तो मिलते हैं मेरी नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह से कुछ नया लेकर, कुछ नई सोच के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।